दोस्तों, हम अपने फेस का अच्छे से ख्याल रखते हैं, जिससे फेस बहुत ही अच्छे से ग्लो करता है। उसके लिए हम फेस पैक वगैरह का भी यूज़ करते हैं, मगर हाथ, पैर, गर्दन का भी उतना ही ख्याल रखना ज़रूरी रहता है। अगर नहीं ध्यान रखते हैं तो हाथ, पैर, गर्दन काला पड़ जाता है। इस तरीके से धूल, मिट्टी, धूप की वजह से टैनिंग हो जाती है, जिसे निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया होममेड रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जो आप अपने हाथ, पैर और गर्दन पर इस्तेमाल कर सकती हैं। और इसे आपको फेस पर इस्तेमाल करना है कि नहीं, वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। और बच्चों की स्किन पर इस्तेमाल करना है कि नहीं, वो भी जान लीजिएगा, तो वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और ये जो रेमेडी है पूरी तरीके से सेफ़ रहेगा, आपके हाथ, पैर, गर्दन पर कोई भी नुकसान नहीं करेगा, मगर इसको इस्तेमाल करके आपका जो हाथ, पैर, गर्दन काला था ना, वो साफ़ हो जाएगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है शैम्पू। तो यहाँ पर मैंने क्लिनिक प्लस शैम्पू लिया है, आप किसी और ब्रांड का भी शैम्पू ले सकती हैं, मगर जो इसका खुशबू रहता है ना, वो इतना फ्रेश महसूस कराता है ना कि ये वाला शैम्पू बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो मैंने इसका इस्तेमाल किया है, आप दूसरा शैम्पू भी ले सकती हैं। अब एक बर्तन लेंगे और बर्तन के अंदर डालेंगे शैम्पू। तो यहाँ पर हमें पूरा पैकेट नहीं यूज़ करना है फ्रेंड, बस आधा पैकेट शैम्पू का यूज़ करेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ा ही बना रही हूँ, इसके लिए कम यूज़ कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बना रही हैं, अपने पैर हाथ को पूरा साफ़ करना है तो आप ज़्यादा बना लीजिएगा, क्वांटिटी को बढ़ा लीजिएगा। अब इसमें डालेंगे एक पिंच हल्दी पाउडर। बहुत ज़्यादा हल्दी पाउडर का इस्तेमाल मत करिएगा, नहीं तो जो आपके स्किन है ना वो पीला पड़ जाएगा। अगर कस्तूरी हल्दी है तो उसको आप ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल कर सकती हैं, मगर जो हम रेगुलर खाने में अपने यूज़ करते हैं ना, वो हल्दी बहुत ज़्यादा कलर छोड़ती है। तो बस एक पिंच यानी एक चुटकी भर हल्दी को इस्तेमाल करिएगा इतना शैम्पू में। दोनों चीज़ों को खूब अच्छे से मिला लेना है। और ये जो रेमेडी है ना फ्रेंड, यकीन मानिए इससे हाथ पैर बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है, गर्दन का जो कालापन रहता है ना वो भी बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाता है। अब हम लेंगे टमाटर। तो यहाँ पर हमें आधा टमाटर का रस लेना है। अगर आपके पास देसी टमाटर है तो उसका इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि वो टमाटर ज़्यादा खट्टा रहता है और रस की क्वांटिटी भी उसमें ज़्यादा रहती है। तो फ़िलहाल तो मेरे पास ये वाला है तो मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। गर्मी के मौसम में देसी टमाटर हमारे यहाँ नहीं मिलता है, इसके लिए जो था उसी का इस्तेमाल कर लिया है। अब टमाटर का रस निकालने के बाद टमाटर को फेंकना नहीं है, इसे साइड में रख दीजिएगा, आगे हम वीडियो में यूज़ करेंगे। अब इसको खूब अच्छे से मिला लेंगे शैम्पू और हल्दी के साथ। तो देखिए टमाटर के पल्प को भी हमने अच्छे से मिला लिया है, ये देखिए। अब इसमें मेन इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे जो बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड, जो पैर होते हैं ना, उसमें धूल मिट्टी धूप की वजह से बहुत ज़्यादा काला पड़ जाता है, पैर में बहुत ज़्यादा गंदगी रहती है, हाथ में भी बहुत ज़्यादा कभी-कभी रहता है ना, तो उसको निकालने के लिए हमें खाने का सोडा इस्तेमाल करना है। ये जो देखिए लाल जो ये बॉक्स है ना, ये बेकिंग पाउडर है। तो यहाँ पर बेकिंग पाउडर का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। जो केक वगैरह में हम डालते हैं ना, वो होता है बेकिंग पाउडर, तो आपको इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, ध्यान रखिएगा इस बात का।
आपको खाने का सोडा लेना है जो हम अपने खाने में यूज़ करते हैं। जैसे कोई चना मटर नहीं जल्दी पकता है तो हम खाने का सोडा थोड़ा सा डालते हैं जिससे वो जल्दी पक जाता है। तो बस खाने का सोडा लेना है आधा छोटा चम्मच, ठीक है। अब इसे अच्छे से इसके साथ मिला लेंगे। तो फ्रेंड, खाने का जो सोडा रहता है ना, ये क्लीनिंग का भी बहुत ही अच्छा काम करता है। तो इसे आप अपने पैर में अगर लगाएंगी ना तो आपका पैर बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। बहुत लोगों की एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फट जाती है, जिससे उसके अंदर धूल मिट्टी चला जाता है, जिससे वो बहुत ज़्यादा गंदा दिखता है और अच्छे से क्लीन नहीं होता है। नाखून के साइड में भी मिट्टी भरा रहता है, जिससे वो अच्छे से क्लीन नहीं होता है, तो वो सब भी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। बस इसे लगाकर आप ना पुराना टूथब्रश लेकर नाखून के ऊपर रब करिएगा, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा शहद, आधा छोटा चम्मच, यानी हनी। जो हनी रहता है ना, ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज करेगा और स्किन को टाइट करेगा। तो हनी डालना ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहती हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं, मगर डालेंगी तो अच्छा ही रहेगा, थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र का काम करेगा। क्योंकि जो हमने शैम्पू डाला है ना, उसकी वजह से थोड़ा सा आपका स्किन रफ हो सकता है। तो इसे यूज़ करने के बाद क्या करना है वो भी आपको बताऊंगी, जिससे आपका स्किन एकदम सॉफ्ट रहे। तो ये जो हमने टमाटर का रस निकाला है ना, बस उसी टमाटर को अब लेना है और इसमें ना इस तरीके से छोटे-छोटे से कट लगा देने हैं। कट लगाने से ये ब्रश के जैसा हो जाएगा और इसके अंदर जो जूस है ना वो भी निकल जाएगा। तो हमें इस तरीके से कट करना है। तो आप प्लेट में रखकर इस तरीके से चाकू से डॉट डॉट करिएगा, बहुत ही अच्छे से कट जाता है, एकदम बारीक बारीक। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है, ये देखिए, और देखिए दबाकर दिखा रही हूँ, इसमें जूस भी अभी आने लगा है। तो हमें जूस को अभी निकालना नहीं है, इसे इसे ऐसे ही रहने देना है। अब इसके अंदर टमाटर को ऐसे डीप करेंगे, उसके बाद देखिए इस तरीके से हाथ पर रब करेंगे। इससे होगा ये कि ये जो टमाटर है ना, इससे मसाज भी अच्छी हो जाएगी और जो इसमें का जूस है ना, वो धीरे-धीरे जूस भी निकलने लगेगा। आपको बीच-बीच में टमाटर को दबाते रहना है ताकि जो इसका जूस है वो निकल जाए। टमाटर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में रहता है, जो हमारे हेल्थ के लिए तो अच्छा रहता ही है, साथ ही साथ स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। ये स्किन को ग्लो करता है। तो बस इस तरीके से देखिए आपको ना ये जो हमने रेमेडी बनाया है उसे टमाटर में लगाना है और टमाटर से इस तरीके से रब करना है। और आपको इसे वीक में तीन दिन ज़रूर करना है। रोज़ नहीं हो सकता है, मगर एक दिन छोड़कर एक दिन अगर करेंगी ना तो भी आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। सात से आठ मिनट तक आपको इस तरीके से रब करना है। टमाटर को बार-बार इस रेमेडी के अंदर डिप करना है और ऐसे रब करना है। हल्के हाथ से ही करना है, बहुत ज़्यादा हैवी हाथ से करने की ज़रूरत नहीं है। इससे धीरे-धीरे करेंगी ना तो भी आपका जो गंदगी है ना हाथ पैर का बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाएगा। और वीक में तीन दिन ज़रूर करिएगा, पंद्रह से बीस बार आप करेंगे उसके बाद ही आप देखेंगी कि जो आपका हाथ पैर है ना पहले से सॉफ्ट भी हो गया है और क्लीन भी हो गया है। गोरा हो या नहीं, मगर आपके ऊपर जो गंदगी है, जो धूल मिट्टी धूप की वजह से कालापन हो गया है, वो ज़रूर निकल जाता है। और जो नाखून वगैरह गंदे हो जाते हैं ना, एड़ियाँ गंदी हो जाती है ना, वो भी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है। आप करके देखेंगी तो आपको खुद फ़र्क दिखेगा और एक बार में फ़र्क नहीं होता है फ्रेंड, क्योंकि ये होममेड रेमेडी है, ये तुरंत काम नहीं करता है। इसमें हमने कोई केमिकल इस्तेमाल नहीं किया है जो फटाफट से आपके हाथ पैर को गोरा कर देगा या एकदम अच्छे से चमकने लगेगा। ये धीरे धीरे काम करेगा, मतलब परमानेंटली रहेगा। अगर ये अच्छे से साफ़ भी करेगा ना तो वो आपको खुद दिखेगा कि वाकई में ये काम कर रहा है। तो देखिए सात आठ मिनट तक मैंने रब कर लिया है। अब इसे ना ऐसे ही छोड़ देंगे पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ा सा सूख जाए। उसके बाद इसे नॉर्मल पानी से हमें धो लेना है। तो इसे सूखने का वेट करूँगी, उसके बाद धो के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने हाथ को अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद आप देख सकती हैं हाथ पहले से क्लीन हो गया है और जो स्किन है ना वो भी एकदम सॉफ्ट हो गया है। अगर आपका हाथ पैर बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया है, स्किन आपको देख के लगता है बहुत ज़्यादा रफ हो गया है, तो उस केस में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। और आपको इसे सिर्फ अपने हाथ पैर गर्दन पर ही इस्तेमाल करना है, आपको इसे फेस पर इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही बच्चों के लिए इस्तेमाल करना है, ठीक है। अब स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए थोड़ा सा गुलाब जल, थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेंगे और इस तरीके से मिलाकर लगा लेंगे। इससे स्किन बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाता है। फ्रेंड उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, भूलिएगा नहीं। और एक प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को कहाँ से देख रही हैं। लड़का और लड़की दोनों इसे यूज़ कर सकते हैं।